हेलो बच्चों, तोड़े लेट स्टार्ट नेक्स चाप्टर और नेम अफ चाप्टर इस दे इन्वेंशन आफ वीटा वॉंक कल मैंने आपको बताया था न की एक साइंटिस्ट होता है और वो कुछ ऐसे इन्वेंशन करता है जिससे की इन्सान की उमर या तो बहुत घट जाती है या बहुत भड़ जाती है तो वीटा वॉंक जो है वो एज बढ़ाने वाली है तो जब यह दवाई बनाई उससे पहले there is a background for it let's read this Mr. Willy Wonka begins by inventing Wonka White यह जो Wonka White है न यह वो दवाई है जिसको पीने के बाद कोई इन्सान जो है वो अपनी उमर से छोटा हो जाता है यंग हो जाता है so which makes people younger but Wonka White is too strong जो Wonka White इसने बनाई न उससे यंग हो जाते है वो बहुत स्ट्रॉंग थी इतनी स्ट्रॉंग कि अगर कोई चाहे भई 10 साल चोटा हो जाए तो वो 10 नहों के 20, 30, 40 साल चोटा हो गया था so some people disappear because their age becomes minus अभी देख रहे हो ना जैसे ठंड होती है तो temperature minus में चला जाता है वैसे ही जब किसी आदमी ने तीन आदमी उने ये दवाई ली थी उसको लेने के बाद वो लोग बहुत छोटे हो गए थे एक साल के तीन महीने के इस तरह से हो गए थे वो one person actually becomes minus 87 उनमें से एक आदमी minus 87 एज का हो गया था यानि 87 years के बाद तो वो पैदा होगा minus में चला गया है which means he's got to wait 87 years before he can come back Mr. Willy Wonka must invent a new thing तो अब ऐसी situation है जहाँ पे यह जो Mr. Willy Wonka है इनको नया invention करना पड़ेगा क्योंकि यह जो age में थे यह लोग उससे भी कम हो चुके अब इनको कैसे normal लाया जाए उसके लिए Willy Wonka को कुछ नया invent करना पड़ेगा सो चलिए बच्चो लेट्स स्टार्ट पार्ट वन इसकी दो पार्ट है हम सबसे पहले पर्स पार्ट पड़ रहे हैं Mr. Wonka said So, once again I rolled up my sleeves and set to work Mr. Wonka कह रहे हैं कि एक बार फिर यानि पहले एक invention किया था न इन्होंने Wonka White बनाई थी अब situation जो change हो गई है तो यह कह रहे हैं Once again I rolled up my sleeves and set to work एक बार फिर मैं अपने काम पे लग गया Once again I squeezed my brain Squeeze यहां निचोडना होता है Brain को निचोडना यानि निकालके निचोडना नहीं यानि दिमाग लगा न So I squeezed my brain searching for the new recipe I had to create age मुझे अब ऐसा invention करना था जिससे की age बढ़े To make people old, old, older, oldest Ha ha I cried For now the ideas were beginning to come Mr. Wonka कहते है मेरे दिमाग में बहुत सारे ideas आ रहे हैं What is the oldest living thing in the world? तो यह पूछते हैं कि पूरे world में सबसे पुरानी चीज क्या है जो कि जिन्दा है अभी तक What lives longer than anything else? ऐसी कौन सी चीज है जो बाकि सभी चीजों से ज्यादा जिन्दा रहती है तो Mr. Wonka के दिमाग में बहुत सारे ideas आ रहे हैं कि मैं क्या-क्या use करूँ जिससे कि इनसान की उमर भी बहुत बढ़ जाए A tree Charlie said तो इनका जो assistant साथ में है Charlie वो कहता है एक पेड़ है जो कि सबसे पुराना है और जिन्दा भी है Right you are Charlie But what kind of a tree? अब Mr. Willi Wonka कहते हैं कि तुम बिल्कुल सही कह रहे हो Charlie पेड़ ही है जो जादा दिन तक जिन्दा रहता है लेकिन कैसा पेड़? सारे पेड़ तो एक जिसे नहीं होते हैं Not the Douglas fir ये एक पेड़ का नाम है Douglas fir वो तो नहीं है Not the oak अब oak भी नहीं है oak का जो पेड़ होता है वो भी नहीं है ऐसा Not the cedar Cedar का पेड़ है वो भी इतना नहीं रहता है No, no my boy It is a tree called the bristlecone pine that grows upon the slopes of Wheeler Peak in Nevada, USA तो USA में एक तरह के पेड़ है जिनका नाम है bristlecone pine तो वो पेड़ जो है बहुत, oldest है वो सबसे पुराने You can find bristlecone pine on Wheeler Peak today that are over 4000 years old तो वो 4000 साल पुराने हैं ये bristlecone pines और आप उन्हें Wheeler Peak में देख सकते हो This is fact, Charlie ये बिलकुल सही बात है Ask any dendrochronologist you like अब जैसा कि मैंने आपको word meaning में भी लिखवाय था dendrochronologist कौन होते है ये एक तरह की science है which deals with the study of the annual rings of trees पेडों में आपने कभी देखा है किसे पेड को कटे हुए जब पेड कटे हैं तो उनके बीच में यूं lines होती है गोल गोल, circle, circle lines होती है उनके है इन lines से क्या होता है पता किया जाता है कि पेड कितना पुराना है तो ये पता करने की जो science है उसे कहते हैं dendrochronologist तो ये कहते हैं कि bristlecone pine जो है वो ही सबसे पुराना है so that started me off I jumped into the great glass elevator यहाँ पे great glass elevator एक तरह की machine है जिसमें ये घुस जाते हैं और पीछे पहुँच जाते हैं पीछे यानि कि पीछे की age में जिसे आप सभी लोग doraemon देखते हो देखते हो ना उसमें time machine आती है ध्यान आपको सभी को पता होगा उस time machine में घुसने के बाद क्या होता है या तो इनसान बहुत पीछे चला जाता है या आगे चला जाता है तो ऐसे ही great glass elevator में Mr. Wonka घुस जाते हैं and rushed all over the world collecting special items from the oldest living things तो वो क्या करते हैं दुनिया की जितनी भी पुरानी चीजें थी एकदम पुरानी एकदम पुरानी उन चीजों को collect करने लगते हैं क्योंकि इनी चीजों से फिर ये ऐसी दवाई बनाएंगे जो की बाद में किसी इनसान को देने के बाद उसकी उमर बढ़ जाएगी तो देखिए फिर Mr. Wille Wonka ने क्या क्या चीजें डूंडी वहाँ पे जो great glass elevator में घुस गए थे ना इसके बाद कौन-कौन से चीजे देखी अ पिंट ऑफ साप फ्रम फोर थाउजन येर ओल ब्रिसल कॉन पाइन पिंट यानि ड्रॉप और साप यानि लिक्विड पेड से जो लिक्विड निकलता है तो ब्रिसल कॉन पाइन का जो लिक्विड था वो लिया उन्होंने क्योंकि वो 4,000 साल पुराना है 4,000 years old एक रशियन फार्मर था उसके पैर के नाखून का हिस्सा लिया और उस फार्मर का नाम था पेट्रोविच ग्रेगोरोविच ये लिया उन्होंने तीसरे नंबर पे एन एग लेट बाइट बाइट 200-year-old tortoise belonging to the king of Tonga तो 200 साल पुराने कच्वे का अंडा वो लिया उन्होंने वो भी एक ओल चीज है देन तो 36-year-old की cat है उसके विसकर विसकर किसको बोलते है बेटा जो जानवरों के आगे मूँ के आगे बाल मूचें जैसी होती है न वो नहीं उन्होंने नेक्स एन ओल फ्ली विच इड लिवड ओन क्रमपेट्स for 36 years फ्ली किसको बोलते है आपने सुना है क्रमपेट पे जो था 36 years क्रमपेट एक तरह का केक तो केक पे ही जमावा था 36 साल 36 years के लिए बोलिया बेन दे टेल अफ़ा 207-year-old giant rat from टिबेट नेक्स ब्लाग टीथ अफ़ा 97-year-old ग्रिमलकन ग्रिमलकन एक तरह की बिल्ली होती है ठीके बिल्ली भी 97-year-old उसका ब्लाग कलर का दांत लिया living in a cave on Mount Popo Cataple और लास्ली इनोने लिया the knuckle bones of a 700-year-old केटालू from पेरू केटालू एक तरह का जानवर होता है जो फैलो और कैटल के बीच का सा होता है है न उस जानवर का जो पेरू में रहता है केटालू उसके नकल बोन नकल बोन यानि जो हम उंगलियों के हड़ियां होती है बीच में जो पकटके से निकालते हो न that one that is called as नकल बोन ये सारी चीजें विली वॉंका ने लेली अपना एक पोशन यानि पीने की कोई दवाई बनाने के लिए अब इन सब को मिला के ये कुछ बनाने वाले हैं तो बच्चों now we have come to the second part of this lesson दूसरे पार्ट पे आ गए हम हम देख चुके हैं पहले पार्ट में विली वॉंका ने सभी पुरानी पुरानी चीजें इखटी कर ली है now all over the world Charlie Mr. Wonka went on यानि वो बोल रहा है Charlie को बता रहा है all over the world I tracked down very old and ancient animals and took an important little bit of something from each one of them वो Charlie को कह रहा है Mr. Wonka Charlie मैं पूरी दुनिया में घूमा और हर जगे से मैंने पुरानी पुरानी चीजें इखटी की a hair or an eyebrow or something it was no more than an ounce or two ounce किसे बोलते हैं ये एक तरह का नाप है ounce का मतलब पहुत थोड़ा पहुत थोड़ा ounce or two of the jam scrapped from between its toes while it was sleeping तो मैंने जानवरों के पैरों के बीच से भी खुराच के पुरानी चीजों को निकाला जब वो सोई हुए थे क्योंकि अगर वो जागे होंगे तो we know how dangerous they are तो वो कह रहा है विली वोंका कि मैंने हर जगे से कोशिश करके पुरानी चीजें निकाली I tracked down the whistle pig the bobolink, the sky rock, the poly frog the giant curly cue, the stinging slug and the venomous squircle venomous का मतलब होता है जहरीला ये सारे जानवर है अनिमल्स के नेम है उसने कहा मैंने venomous squircle का भी कुछ न कुछ लिया who can spit poison right into your eye from 50 yards away 50 yards भी अगर आप उससे दूर खड़े हो तो आपके आखों में जहर निकाल के डाल सकता है यानि इतना जहरीला जानवर है वो उससे भी मैंने कुछ न कुछ लिया but there's no time to tell you about them all now अब उन सब के बारे में अभी बताने का वक्त नहीं है it's a very long story Charlie let me just say quickly that in the end after lots of boiling and bubbling क्या क्या किया है उन्होंने boil किया किसको ये जो सारी चीज़े उन्होंने इखटी की थी न उन सब को boiling and bubbling and mixing and testing मैंने ये सब कुछ किया सारा कुछ in my inventing room तो मेरा जो inventing room है सभी scientist का एक area होता है न जहांपे वो experiments करते हैं तो विली वोंका कहने है वहाँ पे ले जाके मैंने सारी चीज़े इनको खुब boil किया जब तक इसमें bubbles ना आने लग गए तब तक मैंने इनको boil किया I produce one tiny cup full of oily black liquid तो बाद में इन सब को उबालने के बाद जो तयार हुआ वो एक cup oily सा चिखना सा black color का liquid जैसे बेटा दवाईया नहीं आती है वैसा liquid तयार हो गया and gave four drops of it to a brave twenty year old उंपा लुंपा volunteer to see what happened मैंने ये black liquid एक 20 साल के volunteer volunteer का मतलब बेटा होता है जो अपनी इच्छा से किसी की help के लिए तयार रहता है तो यहाँ पे जो volunteer है वो twenty year old है जिसका नाम है उंपा लुंपा उसको मैंने चार बूंदे दी इस portion की ये जो मैंने liquid बनाया ये दवाई बनाई उसकी चार बूंदे मैंने उस volunteer को दे दी बिली वाँका कह रहे है अब चारली क्यूरियोसिटी से पूछता है what did happen क्या हुआ आपने जब दे दिया दवाई what happened so it was fantastic cried Mr. Wonka Mr. Wonka बहुत खुशो के बोलते है कि अरे भई रिजल्ट बहुत बढ़िया था the moment he swallowed it दवाई swallow करते है न हम निगलते है that is swallowing the moment he swallowed it he began wrinkling and shriveling up all over तो जैसे ही उस 20 साल के उंपा लुंपा ने दवाई ली तो उसके wrinkles आने लग गए उसे बुडे होते है न हम तभी तो आते है wrinkles 20 साल का था वो लेकिन दवाई लेने के बाद उसके wrinkles दिखने लगे and shriveling up all over and his hair started dropping off बाल भी जडने लगे and his teeth started falling out दात गिरने लगे and before I knew it he had suddenly become an old fellow of 75 20 साल का इंसान कितना हो गया 75 यर्स का हो गया सारे बुड़ापे के निशाने दिखने लगे उसके and thus my dear Charlie was Vita Wong invented और मेरे दोस Charlie इसी तरह मैंने Vita Wong को invent किया तो हम देखते हैं starting में उसने जो दवाई invent की थी उससे लोग young हो रहे थे इतने young की minus में पहुँच गए and towards the end of the story what he invented is Vita Wong उसको लेने के बाद इंसान जो है वो उसकी उमर बढ़ने लगी थी तो पेटा ये एक imaginative story it's not real just a creativity imagine करके बनाई गई story है इसमें कोई reality नहीं है but just आपको interesting बनाने के लिए और पढ़के ऐसी stories हमें खुब मज़ा आता है right तो आप इस story को एक बार फिर से पढ़ोगे and if you have any doubt in anything then you can consult me okay